एक बड़ी खास खबर है और वो ये है कि भारत के Pinaka से क्यों है परेशान अजरबैजान। ठीक है, अगर मैं बात करूं आपका अजरबैजान की आ, तो वहां पर आ, ये आपका जो टेंशन है, Pinaka टेंशन क्यों क्रिएट कर रही है, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। मेरे साथ एंड तक रहिएगा और जानिएगा कि एक्चुअली में प्रॉब्लम क्या है and what is the end you know end result और या एंड कॉज इसका क्या है। ठीक है, अगर मैं बात करूं आपका तो अजरबैजान और आर्मेनिया ये आपका काफी टाइम से एक कॉन्फ्लिक्ट पे है। जैसा आप जानते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कश्मीर एक बोन ऑफ कंटेंशन है, ऐसे ही अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में आपका जो है ये जो रीजन आप देख रहे हैं नगोर्नो कराबाख रीजन जिसको कहा जाता है, ये आपका आर्मेनिया का ऑक्यूपाइड रीजन है और ये अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में हमेशा एक बोन ऑफ कंटेंशन रहता है। ठीक है, और इसको लेकर कई बार दोनों देश जो है वो आपस में भिड़ भी चुके हैं। ठीक है, जो लेटेस्ट आपका क्लैशेस हुए थे that was there in 2022 और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं यहां पर तो ये आपका जो बोन ऑफ कंटेंशन है इसी की वजह से दोनों के बीच में आपका जो है एक एक तरीके से अगर मैं बात करूं आपका एक टेंशन क्रिएट रहती है, एक राइफ जो है वो आपका बिल्डअप हो चुका है। अगर मैं बात करूं ये जो रीजन है ये एक्चुअली में अजरबैजान के जो है टेरिटरी में आता है, जो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है, ये एज पार्ट ऑफ अजरबैजान है, लेकिन ये आर्मेनिया के द्वारा ऑक्यूपाइड है। This region has been occupied by Armenia और यहां पर आपका जो है there is autonomous region जो कि आपका कंप्लीटली आपका जो है ये बेसिकली आपका जो रीजन है यहां पर एक ऑटोनॉमस सरकार है जो कि आपका नॉन रिकॉग्नाइज्ड है, बट स्टिल वो आपका यहां पर रूलिंग है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं आपका तो यहां पर ये रीजन भी आप देख सकते हैं, we have Lachin corridor और साथ ही साथ यहां पर ये जो रीजन आप देख रहे हैं ब्राउन में, ये अजरबैजानी टेरिटरी है जो कि आर्मेनिया के मिलिट्री कंट्रोल में है। और इसी वजह से अगर मैं बात करूं आपका तो ये आपका बोन ऑफ कंटेंशन रहता है जिसके ऊपर बार बार जो है दोनों देशों के बीच में आपका भिड़ंत होती है, बार बार दोनों देशों के बीच में आपका जो है क्लैशेस जो है वो आपका देखने को मिलते हैं। ठीक है, वहीं पर अगर मैं बात करूं एक बहुत रिसेंट ऐसा हुआ था कि आपका जो है आर्मेनिया के ऊपर एक रिपोर्ट आई थी, आर्मेनिया के साथ जुड़ी हुई एक न्यूज थी एंड that was कि India to export missiles, rockets and ammunition to Armenia, कि आर्मेनिया को जो है इंडिया जो है वो आपका मिसाइल्स, रॉकेट्स और एम्यूनिशन आपका देगा। ठीक है, अगर मैं बात करूं 2020 में आर्मेनिया के साथ हमने जो है 40 मिलियन डॉलर्स का आपका एक आर्म्स डील जो है वो आपका डन की थी, that was signed and इसके थ्रू आपका जो है चार स्वाति रडार जो है वो आपका दिए जाने थे जो है आर्मेनिया को। ठीक है, इसके बाद अक्टूबर 2022 में एक बार फिर इंडिया और आर्मेनिया के बीच में आपका ये आपका ट्रीटी हुई एंड यहां पर जो ये जो है इंडिया के साथ आपका जो है ये ट्रीटी की गई कि इंडिया जो है एक्सपोर्ट करेगा मिसाइल्स, रॉकेट्स और एम्यूनिशन, जिसमें मेजरली आपका Pinaka multi barrel rocket launcher है और man portable anti tank guided missiles हैं जो कि आपका आर्मेनिया को दी जानी है। अब यहां पर मैं आपको बता दूं आर्मेनिया के बारे में, आर्मेनिया बेसिकली आपका जो है आफ्टर सोवियत यूनियन ये आपका जो है जब इंडिपेंडेंट हुआ 1991 में, उसके बाद 1992 से ही इंडिया ने आर्मेनिया को आपका जो है एक क्लोज अलाई के तौर पर माना है। इसी के साथ साथ एक और चीज बता दूं मैं आपको यहां पर कि अजरबैजान की जब हम बात करते हैं, अजरबैजान को बैक करता है टर्की, एंड टर्की जो है वो ऑल टर्किश स्टेट बनाना चाहता है, जो बेसिकली आपका जो है हमारे लिए आपका जो है खतरनाक भी है और इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए भी आपका that is very very harmful. तो इसी वजह से इंडिया जो है वो आपका जो है सपोर्ट करता है आर्मेनिया को और एक आपका डायरेक्ट जो है सपोर्ट वो रहता है आर्मेनिया के लिए, ठीक है। एंड ऑब्वियसली अगर मैं बात करूं आपका 1995 तक 1995 तक जो कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स आपका जो है सीआईएस नाम से आपका जो है ग्रुप बना था, जो कि आपका फॉर्मर सोवियत यूनियन स्टेट्स का था, उसमें आर्मेनिया को सबसे पहले रिकॉग्नाइज करने वाला, और 1995 तक सिर्फ दो ही ऐसे नेशन थे, एक रशिया और एक आपका आर्मेनिया, जिसको कि इंडिया ने रिकॉग्नाइज किया था। ऑलराइट, अगर मैं यहां पर बात करूं आपका Pinaka multi barrel launch rocket launchers की, तो आप यहां पर देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर, ये आपके Pinaka एमबीआरएल है, मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर्स है, जिनको सबसे पहले आपका यूज किया गया था इन 1999 कारगिल वॉर। ठीक है, ये जो 1999 का कारगिल वॉर हुआ था उसमें काफी ज्यादा डिसाइसिव थे, क्योंकि पिन पॉइंट आपका जो है ये आपका मार करते हैं, जहां पर आपको एकदम गोला गिराना है, मिसाइल्स आपको लॉन्च करनी है, रॉकेट्स आपको लॉन्च करने हैं, वहां पर ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड वहीं पर आपका स्ट्राइक करेंगे। ठीक है, पहली रीजन तो ये, और दूसरी रीजन मोबिलिटी। ठीक है, जब भी हम कोई भी रॉकेट फायर करते हैं या कोई भी एम्यूनिशन हम फायर करते हैं, ठीक है, उसका हीट सिग्नेचर और साथ ही साथ वहां पर जो आपका जो बेसिकली जब आप फायर करते हैं तो उसके बाद उसका जो रिवर्स ट्रेजेक्टरी है उससे पता लगाया जा सकता है कि रॉकेट कहां से लॉन्च किया गया है। लेकिन क्योंकि ये मोबाइल है, आपने रॉकेट लॉन्च किया और उसके बाद इसको आपने उधर से हटा दिया, तो दुश्मन को इसकी जगह का पता भी नहीं लगता, जिसकी वजह से ये काफी यूनिक है। And ultimately it is one of the best arms in our, मतलब हमारे जो बस्ता है उसमें सबसे बढ़िया आपका वेपन भी है। और इसी वजह से ये जो है आपका कहीं ना कहीं एक डर है अजरबैजान में कि अगर Pinaka जो है वो आर्मेनिया को मिल जाता है तो then वो कहीं ना कहीं उसके लिए खतरा साबित हो सकता है। ठीक है, यहां पर मैं आपको बता दूं अभी जो रीसेंट टेंशन है आपका और अजरबैजान में आपका जो टेंशन इसलिए क्रिएट हुई है क्योंकि एक जो न्यूज है वो आपका फ्लैश हुई, ठीक है, एक वीडियो जो है वो आपका वायरल हुई। इस वीडियो में कुछ आपके ट्रक्स जो है वो आपका क्रॉस करते हुए दिखाए गए, ये आपका जो है ईरान के रास्ते, ऐसा कहना है अजरबैजान का। वैसे ऑफिशियली चैनल्स पर दोनों ने किसी किसी ने भी आपका कुछ नहीं कहा, ना अजरबैजान ने कहा, ना आर्मेनिया ने कहा, ना ही इंडिया के स्पोक्स पर्सन ने कहा, बट स्टिल ये जो है आपका that is a मतलब एक एक डर है कि ये जो है आपका इंडिया के थ्रू आपका एम्यूनिशन और खासकर जो Pinaka है वो आपका सप्लाई की जा रही है टू द आर्मेनिया. ठीक है, और इसी वजह से आपका जो इंडियन डिप्लोमेट थे उनको भी बाकू में बुलाया गया अजरबैजान में, और उनके साथ भी जो है वार्ता की गई अभी रिसेंटली। तो इसलिए ये एक जो है आपका अगर मैं बात करूं, ये ऐसी एक खबर है जिसने कि आपका अजरबैजान का जो है थोड़ी सी नींद जो है वो आपका उड़ाई हुई है और परेशान किया हुआ है। यहां पर मैं आपको बता दूं कि इंडिया जो है वो आपका बहुत सारे आपके आर्म्स और एम्यूनिशंस आपका डेवलप कर रहा है as make in India campaign, और जिसके थ्रू हमारे जो डिफेंस कैपेबिलिटीज हैं वो आपका काफी बूस्टअप हो रही हैं। इनिशियली अगर मैं बात करूं, हम हमेशा रिलाई करते थे फॉरेन कंट्रीज पर, चाहे वो रशिया था, ठीक है, या फिर आपका बाद में US for the you know arms and ammunition. और इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं, कुछ रिलायबिलिटी आपका जो है इजराइल पर भी थी, हालांकि वो अभी भी है, मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि वहां से हमारे पूरे टाइज खत्म हो गए, लेकिन now we have started developing the indigenous weapons, चाहे वो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, तेजस की बात अगर हम करें, ठीक है, जिसको कि अब आपका जो है इंडक्ट भी किया जा चुका है इंडियन आर्म फोर्सेस में, और रिसेंटली तेजस को आपका जो है फॉरवर्ड बेस पर भी आपका जो है भेजा गया, ठीक है, वहां पर भी इसकी स्क्वाड्रन जो है वो आपका तैनात की गई। अर्जुन मार्क वन टैंक ए है, ठीक है, टैंक है, ठीक है, इसी के साथ साथ automatic flight control system AFS AFCS है, Pinaka रॉकेट सिस्टम है। Pinaka में वी हैव टू वेरिएंट्स, आपका Pinaka one, Pinaka mark two. Akash surface to air missile है, सुखोई सू थर्टी मार्क वन, ठीक है, इसी के साथ next generation BrahMos missile, aircraft carrier INS Vikrant और nuclear powered submarine INS Arihant. These are just to name a few. तो अगर मैं बात करूं यहां पर, तो अल्टीमेटली <clears throat> जो ये मेक इन इंडिया में हमारे जो प्रोग्राम्स हैं, जो आपके जो रिसेंट प्रोजेक्ट्स हैं, ये हमारी डिफेंस कैपेबिलिटीज को इंक्रीज कर रहे हैं। And ultimately that is the reason कि आपका जो है अब इंडिया जो है पहले इंपोर्ट करता था डिफेंस सिस्टम्स को, now we are exporting the defence system. Alright, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छी लगी हो तो please do like this session and साथ ही साथ आप जो है इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Alright, and if you have any doubt you can always call us on 9650052904 इस नंबर पर। Alright, thank you, bye bye, take care and जय हिंद। Thank you.